अचानक बहुत कुछ बदल जाएगा। 18 साल बाद अचानक क्या बदलने वाला है, क्यों बदलने वाला है और इसका क्या प्रभाव आपको मिलने वाला है। ग्रह स्थितियों में कुछ विशेष परिवर्तन होने जा रहा है जिसके प्रभाव से आपके जीवन में अचानक बहुत कुछ बदलने वाला है। प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो हर व्यक्ति अपने जीवन में बहुत कुछ चाहता है और कई बार हमारी चाहत होती है कि हमारे जीवन में कुछ अचानक प्राप्त हो जाएगा कि नहीं। अभी तो हम बहुत सारी समस्याओं से घिरे हुए हैं, परंतु ऐसा कोई चमत्कार हो जाए जिससे सब कुछ बेहतर हो जाए, सब कुछ अच्छा हो जाए, तो अब वैसी ही स्थिति बनने वाली है। क्योंकि प्रिय दर्शकों, हम इस वीडियो में जानने वाले हैं केतु के नक्षत्र परिवर्तन के बारे में। केतु हस्त नक्षत्र में अब गोचर करना प्रारंभ कर चुके हैं 3 मार्च से। ये 3 मार्च से हस्त नक्षत्र में परिवर्तन करना परिवर्तन कर चुके हैं और गोचर कर रहे हैं, <clears throat> जिसके प्रभाव से आपके जीवन में अचानक बहुत कुछ बदलने वाला है। क्योंकि देखा जाए तो ये जो नक्षत्र है इसके बारे में सबसे पहले हम जान लेते हैं, जिससे आपको समझने में आसानी होगी कि आपको क्या प्रभाव मिलने वाला है। फिर जानेंगे आपको क्या प्रभाव मिलेगा, क्या सावधानी रखनी है और क्या उपाय करने हैं। तो प्रिय दर्शकों, आप की यदि मेष राशि है या मेष लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आपके ऊपर बहुत कुछ प्रभाव केतु महाराज डालने वाले हैं। ये जो हस्त नक्षत्र है प्रिय दर्शकों, इसके दशानाथ चंद्रमा होते हैं, चंद्रमा अधिपति माने जाते हैं और देवता सूर्य माने जाते हैं। और ये जो नक्षत्र है ये कन्या नक्षत्र, कन्या राशि के अंतर्गत आता है और कन्या राशि के अधिपति बुध होते हैं और बुध महाराज से भी प्रभावित यह नक्षत्र होता है और चंद्रमा से भी प्रभावित होता है। साथ में देखा जाए तो ये अग्नि तत्व माना जाता है, इसका तत्व जो होता है वो अग्नि तत्व होता है और गण देवगण होता है और योनि महिष योनि होती है इस नक्षत्र की। और इस नक्षत्र की आकृति की बात करें तो ये हस्त जो हमारा हाथ होता है पंजे के आकार का, इसका आकृति मानी जाती है। तो इस नक्षत्र का प्रभाव होता है कि क्रिएटिविटी, आपके ऊपर जब प्रभाव हस्त नक्षत्र का होता है तो क्रिएटिविटी आपके अंदर बहुत ज़्यादा आ जाती है, जिससे आप कुछ नया करने की सोचते हैं और कुछ अचानक आप कर जाते हैं। हस्त नक्षत्र आपके जीवन में पुरुषार्थ लाता है। हस्त नक्षत्र से प्रभावित होने की वजह से हमारे अंदर बहुत मेहनत करने की इच्छा, कर्म करने की इच्छा जागृत होती है। यह नक्षत्र के प्रभाव से व्यक्ति एक बहुत अच्छी सोच रखने वाला, क्योंकि देवगण है और देवगण का जो स्वभाव है वो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित होने की वजह से आप लोगों के इस समय हेल्प भी कर सकते हैं और आप अपने जीवन में कुछ बड़ा करने की और कुछ बेहतर करने की सोचेंगे। साथ में ये जो हस्त नक्षत्र होता है, इसके प्रभाव से लोग जो है तो अब देखा जाए तो मोक्ष के ओर भी बढ़ते हैं और साथ में इसके प्रभाव से सुंदरता की प्राप्ति भी होती है और इसके प्रभाव से भगवान के प्रति, धर्म के प्रति आकर्षण, पूजा पाठ के प्रति आकर्षण भी बढ़ता है। क्योंकि केतु महाराज इस समय आपके षष्ठम भाव में गोचर कर रहे हैं और केतु की दृष्टि गुरुवत मानी जाती है, अर्थात गुरु की दृष्टि के समान भी केतु की दृष्टि कई ऋषियों का मत है कि मानी जाती है। तो षष्ठम भाव में गोचर करते हुए, हस्त नक्षत्र में गोचर करते हुए, हस्त नक्षत्र के चतुर्थ चरण में अभी गोचर करेंगे तो ये अब आठ महीने तक ये क्या प्रभाव आपको देने वाले हैं, ये सब हम जानेंगे। तो प्रिय दर्शकों, आइए जानते हैं कि आपको शुभ परिणाम क्या मिलेंगे। तो प्रिय दर्शकों, आपके जीवन में यदि रोग था, रोग बाधाएं बहुत ज़्यादा थी, ऋण बहुत ज़्यादा हो गया था, कर्ज आपने बहुत ज़्यादा ले लिया था, या शत्रु बाधा, आपके शत्रु बहुत ज़्यादा हो गए थे, आपको नुकसान पहुंचा रहे थे, आपसे ईर्ष्या करने वाले लोग बहुत ज़्यादा हो गए थे, तो अब इन समस्याओं से आपको मुक्ति मिलने वाली है। साथ में प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो आपके करियर में भी अब पॉजिटिव बदलाव आएंगे। आपके करियर में आप चाहते थे कि धन वृद्धि हो जाए, अर्थात सैलरी बढ़ जाए, प्रमोशन हो जाए, या आप चाहते थे कि मैं अपना जॉब परिवर्तन कर लूं, तो ये परिवर्तन की स्थिति भी लाएंगे। क्योंकि केतु कौन है? केतु है अचानक सब कुछ देने वाले। केतु के स्वभाव में है अचानक सब कुछ दे देते हैं। केतु मोक्ष की ओर बढ़ाते हैं और केतु हमें अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए <clears throat> अचानक क्रिएटिविटी देते हैं और हम सब कुछ करने की सोचते हैं। साथ में प्रिय दर्शकों, आपके घर परिवार में भी इसका प्रभाव पड़ेगा और पॉजिटिव स्थिति देखने को मिलेगी। तो ये शुभ परिणाम मिलने वाले हैं प्रिय दर्शकों। प्रिय दर्शकों, अब हम जान लेते हैं सावधानी क्या रखनी है। तो कर्ज तो आप चुकाने की कोशिश कर सकते हैं, परंतु कर्ज लेना ठीक नहीं रहेगा। कर्ज लेने का मतलब है कहीं ना कहीं फंस जाना।
आप अपने करियर में देखेंगे कि आपको प्रमोशन मिलने वाला है, आपके साथ बहुत अच्छी स्थिति बनने वाली है, परंतु आपको अपने बॉस के साथ या कोई भी जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उनके साथ अपनी बातें शेयर नहीं करनी है। और कोई भी बात अपने जैसे बॉस से कोई आप डिस्कस कर रहे हैं या कोई बात कर रहे हैं तो उस समय कन्फ्यूजन में नहीं रहना है। कन्फ्यूजन में नहीं, जो भी बातें हो वो क्लियर तरीके से आपको सामने वाले को बताना है। कहीं भी कुछ भी बातें आप कर रहे हो। और घर परिवार में खुशी का माहौल तो बनने वाला है, बहुत अच्छी स्थिति बनने वाली है, परंतु यहाँ पर थोड़ा सा आपको सावधानी रखनी होगी कि पैतृक संपत्ति जो है, खासकर जमीन, इससे संबंधित कोई समस्या ना हो, इससे संबंधित कोई मामला फंसने ना पाए, तो ये प्रयत्न आपको करना होगा। उपाय की बात करें तो भगवान गणपति की आराधना करना आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। भगवान गणपति के मंत्रों का जप कर सकते हैं, भगवान गणपति को दुर्वा चढ़ा सकते हैं, जिससे आपके जीवन में जो ये प्रभाव हैं तो और भी बेहतर मिल सके। और कमेंट में ओम गंगणपते नमः लिखिएगा और इस वीडियो को हर व्यक्ति तक पहुंचाइएगा। ये सीरीज बनने वाली नहीं थी, पर बहुत सारे दर्शकों के कमेंट आ रहे थे कि आप बनाइए, क्योंकि मैंने अभी इसके पहले जो मासिक Rashifal बनाया उसमें इसका जिक्र मैंने किया था कि केतु महाराज चतुर्थ चरण में हस्त नक्षत्र के आ चुके हैं। तो फिर भी आप लोगों के कमेंट थे तो मैंने ये वीडियो बनाया और इस वीडियो को हर व्यक्ति तक शेयर भी करिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।